ये स्रिष्टी 84 घटनाओं से गुजर चुकी है 84 बार ये हो चुका है इस अर्थ में सिर्फ 21 अब तक किसी रूप में मौजूद है 63 पूरी तरह से गयब हो चुकी है इससे फर्क नहीं पड़ता कि आप कैसे ढूने पर आप उन्हें अपने सिस्टम में यादाश्ट के चिन्हों के रूप में देख सकते हैं 84 एक महतुपूर्ण संख्या है आज हमारे जीवन में चाहे हम इसके बारे में जागरूख हो या ना हो 84 क्यूं महतुपूर्ण है इसलिए क्यूंकि ये स्रिष्टी गुजर चुकी है 84 घटनाओं से 84 बार ये हो चुका है ये चारासिवी घटना है आज आधुनिक विज्ञान प्रमानित करता है कि पूरी स्रिष्टी बस कमपन है ये मेरा आवश्कार नहीं है ये वैज्ञानिक तत्थ है जहां कमपन होता है वहां ध्वनी भी होगी हाँ? क्या ये ठीक है? मैं तारकिक रूप से चरन दर चरन जाना चाहरा हूँ जाने के और भी तरीके हैं बस ऐसा करके मैं आपको एक अलग तरीके से समझा सकता हूँ लेकिन हम चरन दर चरन जाना चाहते हैं जहां कमपन होता है वहां ध्वनी भी होगी कैसा है? तो आप सिर्फ एक कमपन नहीं है आप एक ध्वनी भी है बल्कि एक शोर है वे जो आवाज कर रहे हैं और वे जो नहीं कर रहे है आप सभी लोग एक ध्वनी है यही आधनिक विज्ञान कह रहा है और बहुत पहले किसी ने आप से कहा था कि सबसे पहले शब्द था और वो शब्द है भगवान आप जानते हैं बहुत पहले यह कहा गया था ध्वनी एक शब्द है बल्कि एक शब्द ध्वनी है फिलहाल मैं अगर हां कहूं क्योंकि आप ये भाशा जानते हैं तो आप उससे एक अर्थ जोड रहे हैं अगर आपको ये भाशा ना आती तो जहां तक आपका सवाल है मैं बस एक आवाज पैदा कर रहा हूं क्योंकि आप उनकी भाशाएं नहीं जानते आपको लगता है कि वो कुछ अजीव आवाज हैं पैदा कर रहे हैं नहीं वे कुछ बोल रहे हैं अगर मैं ऐसी भाशा में बोलूं जो आप नहीं जानते तो आप सौभाविक रूप से सोचेंगे कि मैं कुछ अजीव आवाज हैं पैदा कर रहा हूं है कि नहीं? अगर मैं अभी इस समय तमिल में या कनड़ा या तेलगू या कोई और भाशा में बोलूं जो आप नहीं जानते आपको लगेगा मैं कुछ आपको पता नहीं चलेगा कि मैं वागई किसी भाशा में बोल रहा हूँ या कुछ बखवास आवाजें पैदा कर रहा हूँ है की नहीं? तो शब्द बस एक भनी है तो उन्होंने कहा कि वो शब्द है भगवान क्योंकि कोई भी इंसान जिसने अस्तित्यों को पास से देखा है वो देख सकता है कि जिसे आप स्रिष्टी कहते हैं और जिसे आप स्रिष्टा कहते हैं इन्हें अलग नहीं किया जा सकता अगर आप उन्हें अलग करें तो स्रिष्टी का अस्ते तो नहीं रहेगा जब तक कि इसे स्रिष्टा का निरंतर सहारा नहीं मिलता एक पल के लिए भी ये स्रिष्टी की प्रक्रिया नहीं चल सकती क्योंकि स्रिष्टी बन नहीं चुकी है ये निरंतर बन रही है क्या आप निरंतर बन रहे हैं या बन चुके हैं? मैं उम्मीद करता हूँ कि आप बन नहीं चुके हैं आप एक जारी प्रक्रिया हैं स्रिष्टी की भागीदारी के बिना स्रिष्टी एक जारी प्रक्रिया कैसे होगी? वो निरंतर भागीदारी है वो अलग नहीं हो सकता तो इसी वज़े से उन्होंने कहा सबसे पहले शब्द था मतलब पूर्ण, अव्यक्त, अस्तित्व जिसकी जब अभिव्यक्ती शुरू हुई तो सबसे पहली चीज जो हुई थी वो ध्वनी थी वैज्यानिक भी सहमत हैं कि बिग बैंग हुआ था बैंग मतलब ध्वनी है ना भारत में बहुत सुंदर तरीके से व्यक्त किया गया है कि पहले और एक मात्र इश्वर जो दुनिया के इस हिस्से में मौजूद थे, वे थे रुद्र रुद्र का मतलब है तो उन्हें रुद्र इसलिए कहा गया क्योंकि यही सृष्टि की शिर्वात है क्योंकि यह एक गर्जन है वैज्यानिक इसे बैंग कहते है अब वैज्यानिक बैंग के सिधान्त को वापस ले रहे है कि एक बिग बैंग हुआ था वे कह रहे हैं कि कई बैंग हुए थे तो आज के एक मशूर भौतिक विज्ञानी जिन्होंने कई मशूर किताबे लिखी है हाली में उन्होंने एक किताब लिखी है मैंने वो पढ़ी नहीं, मैं उनसे मिला उन्होंने एक किताब लिखी है हाँ, अंथीन ब्रह्मान्ड। हमेशा विज्ञान ने ये विश्वास किया है कि हर चीज की एक शुरुवात और एक अंत होता है। अब भौतिक विज्ञानी अंथीन ब्रह्मान्ड के बारे में बात कर रहे हैं। योगिक प्रणाली में हमेशा एक निरंतर फैलते हुए ब्रह्मान्ड की बात की गई है। पहली बार शीर्स्तर के बहुतिक विज्ञानी ये मानने लगे हैं कि कोई शुरुवात यांत नहीं है। ये अंथीन ब्रह्मान्ड है। ये एक मशूर सिध्धान्थ है जो अभी वैज्ञानिक समुदाय के बीच है कि ब्रह्मान्ड अंतहीन हो सकता है। तो जब मैं इनसे चर्चा कर रहा था, मैंने पूछा कि क्या ये संभव है कि वो एक बैंग नहीं बलकि एक गर्जन थी, एक निरंतर गर्जन। उन्होंने इस बारे में सोचा और उन्होंने कई चीजों के बारे में सोचा और वो बोले ये हो सकता है। शायद वो एक बैंग नहीं था, वो एक गर्जन थी, वो एक पल में नहीं हुआ, वो कुछ समय तक गर्जा और फिर धीरे धीरे स्रिष्टी बनने लगी, तो पहला रूप, पहले ईश्वर को गरजने वाला कहा गया, रुद्र मतलब गर्जन करने वाला, तो मैंने पूछा आपको क्या लगता है, उन्होंने कितनी बार गर्जन किया होगा, वो बोले हम कह नहीं सकते, हम कह नहीं सकते क्योंकि हमारे पास जानने का कोई तरीका नहीं है, कि कितनी बार, लेकिन निश्चित रूप से उन्होंने एक से जाधा गर्जन की थी, फिर मैंने कहा किसी दिन अगर आपकी खोज आपको वहाँ पहुंचाती है तो इसे एक सहायक चिन्न के रूप में रखिए कि वे 84 बार गर्जे थे उन्होंने पुछा आप कैसे जानते हैं किस आधर पर ये कह रहे हैं मैंने कहा अपने सिस्टम में देखकर मैं कह रहा हूँ कि स्रिष्टी ने 84 बार गर्जन किया है और ये आगे भी कई गर्जन करेगी ये कुल मिलाकर 112 बार गर्जन करेगी जब ये आखरी बार गर्जन करेगी तब कोई शुरुवात और कोई अंत नहीं होगा ये शाश्वत स्रिष्टी होगी वो बहुत दूर है पर मैंने उनसे कहा कि आप 84 को किसी तरह के सहायक स्तंब के रूप में रखे आपके पास मशीन और गणित हैं मैंने एक और एक कितना है ये भी नहीं सिखा आपने ये सभी चीज़े सीखी हैं आप उन पर काम कीजे किसी दिन अगर आप एक संख्या तक पहुँचेंगे तो आप इस संख्या तक पहुँचेंगे ये 84 होगा ऐसा कैसे हो सकता है उन्होंने पूछा मैंने कहा अगर आप आज एक पेड काटते हैं तो लोग उसके तने में मौझूद छलों या चक्रों को देखकर कहते हैं कि पिछले हजार सालों में आकाल कप पड़ा था, जादा बारिश कब हुई थी, आग कब लगी थी, सब कुछ है ना अगर आप अपने सिस्टम में अपनी जागरूकता का इस्तेमाल करके प्रवेश करते हैं तो इस स्रिष्टी का पूरा इतिहास इसमें लिखा हुआ है इस स्रिष्टियों में से जो हुई है, 83 हो चुकी है, ये वाली हो रही है, इन में से जैसे स्रिष्टी हो रही है, निरंतर, विलीन होना भी निरंतर हो रहा है तो विलीन होने की प्रक्रिया कुछ स्रिष्टियों के लिए शुरू हुई और ये विलीन होती गई, विलीन होती गई, उन में से सिर्फ 20 अब तक विलीन होने की प्रक्रिया में हैं, विलीन होने के अलग-अलग स्तर हैं, बाकी की पूरी तरह से मिट चुकी हैं, सिवाए इसके कि आप अपनी जागरूपता में उन्हें देख सकते हैं. इस श्रिष्टी में देख सकते हैं क्योंकि किसी रूप में इनमें उनका शेष भाग या अनुभव मौजूद है. उसी तरह जैसे आपके जीवन का अनुभव आपके हर काम में आपके साथ होता है. श्रिष्टी की प्रक्रिया भी हर श्रिष्टी का अनुभव अगली श्रिष्टी में अपने साथ लेती आई है अगले में और उसके अगले में हाला कि वे पूरी तरह से अलग हैं हाला कि वे पूरी तरह से अलग हो सकती हैं देखे, आप स्कूल गए और फुटबॉल खेली और ये 25 साल पहले हुआ था अब अचानक से अब आप 45 साल के हैं और एक चोर आपके घर में घुश गया जब आपके घर में चोर घुशता है आप आप करके ऐसे नहीं करते, आप ऐसे करेंगे क्योंकि आपका फुटबॉल का खेल, अचानक ऐसी चीज जो आप पूरी तरह से भूल चुके हैं वो कहीं आपके सिस्टम में हैं, वो बहार आ जाती है आप चोर को एक फुटबॉल की गेन की तरह मारते हैं, ना की कराटे केक या कलरी पट्टू केक या किसी और तरह तो वो अनभव, आपने फुटबॉल शायद एक महिने या तीन महिने के लिए खेली होगी लेकिन वो अनभव, उस अनभव का बचा हुआ हिस्सा आप में अब भी गहरा समाया हुआ है और ये कहीं एक बिल्कुल अलग जगा में व्यक्त होता है इसी तरह आप हर समय विक्सित हो रहे हैं इसी को हम कर्म कहते हैं तो ये व्यक्तिकत कर्म है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं लेकिन एक ब्रह्म्हांडिय कर्म होता है स्रिष्टी का अपना कर्म होता है क्योंकि स्रिष्टी खुद एक कर्म है, है ना? स्रिष्टी का बनना, क्या ये एक काम नहीं है? या 83 हुई हैं, ये 84 हो रही है इन में से पुरानी स्रिष्टियां पूरी तरह से विलीन हो चुकी है उनका अस्तित्व बस अपनी स्रिष्टियों में मौजूद अनभव की छाप के रूप में है पर वे जीवित नहीं है लेकिन इससे पहले की 20 स्रिष्टियां अब भी अलग-अलग स्तर पर जीवित है कुछ बहुत ही धुंदली हो गई है कुछ प्रबल है, कुछ जादा प्रबल है, कुछ लगभग असली है, जैसे ये है ये लगभग ऐसी ही है, लेकिन ये विलीन हुने की प्रक्रिया में है वहाँ स्रिष्टि की प्रक्रिया सक्रिय रूप से नहीं हो रही है विलीन हुने का यही मतलब है देखे फिलाल आप के लिए मृत्यु का क्या मतलब है जब आप बच्चे थे, जितनी नई कोशिकाएं आप पैदा कर रहे थे, मान लीजे एक साल में आप सौ और अरब कोशिकाएं बना रहे थे जब आप 35 के हो जाते हैं, ये थोड़ा कम हो जाता है जब आप 45 के होते हैं, ये थोड़ा और कम होता है 55 की उम्र में और कम होता है 75 पर और भी कम एक समय आता है जब आप जो पैदा करते हैं और जो मरता है जो मरता है उसकी संख्या नए से जादा है इसी तरह से बुढ़ा पाता है स्रिष्टी के साथ बिलकुल यही प्रक्रिया हो रही है विलीन होना हर समय होता है यहां भी विलीन होना हर समय होता है लेकिन नई स्रिष्टी हो रही है तो यह पूरी उर्जा से चल रही है यह नई स्रिष्टी धीमे पड़कर रुख गई तो कुछ समय बाद, कुछ समय अंतराल के बाद यह बस कम होने लगी सिर्फ विलीन होने लगी और कुछ समय बाद सिर्फ यादाश्ट की च्छाप है जीविद च्छाप बिलकुल नहीं है तो इस इस अर्थ में सिर्फ 21 अब तक किसी रूप में मौजूद है बाकी की बची हुई 63 जी हाँ 63 पूरी तरह से गायब हो चुकी है यह आपको नहीं मिलेंगी इससे फर्क नहीं पड़ता कि आप कैसे देखते हैं लेकिन आप उन्हें अपने सिस्टम में याददाश्ट की चिन्हों के रूप में देख सकते हैं क्योंकि वो च्छाप, वो अनुभव अब भी यहाँ हैं यह एक असली चीज है बाकी सभी घटे करम के अनुसार सक्रिय हैं इन में दो हैं इस सिर्ष्टी में दो हैं एक भौतिक्ता है जिसमें हर चीज की आदश्ट है दूसरा है सिर्ष्टी का स्त्रोत जो भविश्य का आधार है आप यातो अपने अतीत को अपना भविश्य बनने दे सकते हैं जब आप अपने अतीत को अपना भविश्य बनने देते हैं हम आपको देख कर कहते हैं यह उसका कर्म है जब हम कहते हैं वो उसका कर्म है इसका मतलब है कि वो अपने अतीत को अपना भविश्य बनने दे रही है उसमें कोई नई संभावना नहीं है यही बात है जब हम किसी को देख कर कहते हैं कर्म हम बस यही कह रहे हैं कि वे अपने अतीत को अपना भविश्य बनने दे रहे हैं उनका वाकई कोई भविश्य नहीं है, वो खुद को दोहराएगा। जब आप कहते हैं मैं आध्यात्मिक मार्ग पर हूँ, तो आप एक स्थर पर ये कह रहे हैं कि आप वाकई ये कह रहे हैं कि आप अपने अतीत को अपने भविश्य के रूप में धोराने नहीं देना चाहते, आप अपने जीवन को चक्रिय नहीं बनाना चाहते, आप अपने जीवन को आगे ले जाना चाहते, आप उसे चक्रिय नहीं बनाना चाहते, पिछला मंत्र जिसका अभी आप उचारण कर रह वो है पुनरपी जननम, पुनरपी मरणंव, मतलब ये चक्र, मैं इसे किसी तरह तोड़ना चाहता हूं, क्योंकि जब आप किसी चक्र में आ जाते हैं, जब आप गोल घूमने लगते हैं, तो आप कहीं नहीं पहुँचने वाले जब आप कहते हैं कि कोई गोल घूम रहा है तो इसका क्या मतलब होता है इसका मतलब बस ये होता है कि वो कहीं नहीं पहुँचेगा तो जब हम कहते हैं ये उसका कर्म है तो हमारा मतलब यही होता है, कि वो कहीं नहीं पहुचेगा, क्योंकि घूमते हुए उसे ऐसा लगता है, कि यह नई यात्रा है, यह नई यात्रा है, क्योंकि उसकी याददाश्ट बहुत छोटी है, हर किसी को भूलने की विमारी है मा के गर्ब से पहले क्या था, या मा के गर्ब में क्या था उन्हें यात्रा नहीं, वे भूल जाने की स्थिती में, इसलिए गोल घूमना नया लगता है, हर बार घूमकर नया लगता है ये गोल घुमते जानवरों की तरह है, सरकस में जानवरों को घुमाते हैं ये बस वैसा ही है भारत में विशेश रूप से योगिक संस्कृती में ये उदारण शायद कहीं योग सूत्र में ही है ये वाला उदारण उनकी तुलना तेल की चक्की के बैल से की जाती है तेल की चक्की पर वे बैलों के साथ ये करते हैं वे उनकी आँखों पर कपड़ा बांदेते हैं उनकी आँखों पर कुछ बांदेते हैं या फिर सब कुछ बांद कर बस इतना छोड़ देते हैं और ये एक तेल की चक्की है पर बैल सोचता है वो कहीं जा रहा है जैसे आप ट्रेडमिल पर चरते हैं और ऐसा लगता है कि आप कहीं जा रहे हैं पर आप कहीं नहीं जा रहे हैं यही कर्म है तो ये आयाम जिसे आप अभी देख रहे हैं वो दो स्तरों पर है एक हो चुका है, दूसरा हो रहा है, तो उनमें से 83 हो चुके हैं। अगर आप संख्याओं में बात करना चाहते हैं, तो 83 हो चुका है, पर अब भी हो रहा है। बचे हुए हिस्से के रूप में ये अब भी हो रहा है आपका जन्म हो चुका है क्या हो चुका है? जन्म हो गया है पर अब भी हो रहा है आपकी मृत्यू हो चुकी है लेकिन अब भी हो रही है आप समझे आपकी मृत्यू तय है है यह पहले ही हो चुकी है जिसपल आप पैदा हुए थे आपके मृत्ति हो गई थी मृत्ति की ओर आपका पहला कदम हो गया था पर अब भी हो रहा है आप इसके पूरे होने का इंतिजार कर रहे हैं या आप इसे टालना चाहते हैं लेकिन यह हो रहा है है न? और ये पहले ही हो चुका है तो आप में एक और आयाम है जिसका जन नहीं हुआ है नहीं मृत्ति होगी अगर आप उस आयाम को छुएं सिर्फ तभी आप में भविश्य जैसी कोई चीज होगी वरना आपके पास बस कर्म है कर्म मतलब आप अपने अतीत को भविश्य के रूप में धोरा रहे हैं आप शायद रंग बदल रहे हो आप शायद तरीके बदल रहे हैं कि आप उसे कैसे करते हैं पर फिर भी वही चीज है कुछ भी अलग नहीं है वही चीज जो गुफा में रहने वाला आदमी करता था आप भी वही कर रहे हैं तरीके और क्षमता शायद बदल गई हो लेकिन चीज वही है कैसा नहीं है ये एक लंगर है ये एक लंगर है आपने लंगर फेंक दिया है और आप अपनी नाव को चलाने की कोशिश कर रहे है जादा से जादा वो गोल घुम सकती है है न? तो हम लंगर खीचने की या लंगर की रसी काटने की कोशिश कर रहे हैं ताकि अगली बार नाव चलाने पर वो दूर चली जाए तो पूरी आध्यात्मिक साधना इसी पर आधारित है कि आप मुक्त होना चाहते है मुक्त का मतलब ये नहीं है कि आपको भूलना होगा लेकिन आपको उस याददास्ट से मुक्त होना होगा जो आपको चलाती है और ये याददाश सर्फ आपके मन में नहीं, आपके शरीर की हर कोशिका में याददाश्ट है वंश विज्ञान और अनिज चीजों से ये हमारे लिए बिलकुल स्पष्ट है कि आप में अपने पूरवजों की यादश्ट है और आप आज भी उनके तरह बरताव कर रहे हैं आपकी नाक आज भी उनके जैसी है, आप देखिए अगर आपने हाल ही में नाक की सरजरी ना करवाली हो कई सारे प्रतीक हैं या शरीर में कई पहलू हैं जो स्पष्ट रूप से ये कहते हैं कि इन चौरासी स्रिष्टियों की यादश्ट अब भी आपके शरीर में मौझूद है ये स्रिष्टी के हर परमानों में है तो आप उसे साफ करना चाहते हैं आप उस यादश्ट को साफ करना चाहते हैं क्योंकि ये यादश्ट आपको बांगती है ये याददाश्ट आपको जुड़े होने की भावना देती है पर साथ ही साथ आपको बांती है आपको जाने नहीं देती तो जब आप साधना करते हैं तो आप सब कुछ काटने की कोशिश करते हैं क्योंकि काटे बिना अपना लंगर काटे बिना आप आगे नहीं जा सकेंगे तो ये याददाश्त मुझे क्यों रोके रखती है इसी याददाश्त ने आपके शरीर को और आप जो अभी हैं उसे एक रूप पर समगरता दी है इसके बिना इस याददाश्त के बिना ये शरीर नहीं बनाया जा सकता एक कोशिका के जीव की याददाश्त आप में हुए बिना उस सारी जानकारी के विकास की प्रक्रिया से गुजर कर आपका रूप लिये बिना उस याददाश्त के बिना ये शरीर एक रूप लेकर टिक नहीं सकता तो याददाश्त आपकी दुश्मन नहीं है बात ये है कि आपको उसे संभालना नहीं आता आप उसमें समा गए हैं यही समस्या है आप उसमें समा गए हैं जो आपके अतीत से अलग हो